Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बॉयल आलू की रेसिपी जो झटपट बनकर तैयार हो जाती है। तो सबसे पहले हम बॉयल आलू लेंगे, प्याज, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी, हरी मिर्च और अदरक। अब इसमें हम breadcrumbs डालेंगे, कुछ सूखे मसाले जाएंगे जैसे लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, काली मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, काफ़ी सारा हरा धनिया और इसे हम मिक्स कर लेंगे। अभी मैं आपको आधे ही बनाकर बताऊंगी, इसलिए आधा मैंने अलग कर दिया है। अब एक कटोरी में मैदा लेंगे और पानी डालकर इसका एक गाढ़ा घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऑरिगेनो डालेंगे, चिली फ्लेक्स। ये ऑप्शनल हैं, अगर आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप डालेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम बॉल्स बनाएंगे। इस तरीके से सारी बॉल्स बनाकर हम तैयार कर लेंगे। अब जो हमने घोल बनाया था और breadcrumbs लेंगे। मैदा के घोल में जो हमने बॉल्स बनाई हैं उसे डिप करके ऊपर से हम breadcrumbs की कोटिंग करेंगे। इसी तरह से सारी बॉल्स को हम breadcrumbs में कोट कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलें, जिससे मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूंगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता जाएगा।
ये मैंने सारी बॉल्स इस तरह के तैयार करके रख ली हैं। तेल मैंने पहले से गरम करके रखा हुआ था, तो इसे तेल में डीप फ्राई करेंगे। अगर आप चाहें तो इसे सैलो फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इन्हें डीप फ्राई करूँगी। पोटैटो बॉल्स को हम गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से सेक लेंगे अलटते पलटते हुए। आप इसे सुबह के नाश्ते में, शाम को इवनिंग स्नैक्स के रूप में भी बनाकर खा सकते हैं। बच्चों को लंच में दे, बच्चे बड़े ही स्वाद से इसे खाएँगे और यह एक हेल्दी डिश बनकर तैयार होती है। इसे अच्छी तरह से चारों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। आप इसे या तो पोटैटो बॉल्स बोल सकते हैं या फिर potato lollipop बोल सकते हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ गया है। इसे एक मिनट और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हमें इसे लो फ्लेम पर फ्राई करना है ताकि यह बिल्कुल भी कच्चा कच्चा ना लगे और अच्छे से पक जाए। यह ऊपर से अच्छा सा क्रिस्पी हो चुका है। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। आप इसे एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करें और अपना अनुभव Priya'skitchen पर शेयर करें।
अब मैं आपको इसकी प्लेटिंग करके दिखाऊंगी। इसमें टूथपिक लगाएंगे। अगर आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन अगर आप इसमें टूथपिक लगाएंगे तो यह आपकी लॉलीपॉप बनकर तैयार हो जाएंगी। ये हमारे potato lollipop बनकर तैयार है। आप इसे टमाटो केचप के साथ एंजॉय करें। अब मैं मिलूँगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye friends, thanks for watching.